CO की गलती को BDO ने सुधारा, युवक को मिली नौकरी। और ये जो नगड़ी CO ने जिस तरह से अपने गलत व्यवहार की वजह से, गलत अपने ईगो की वजह से जो है निकू को अपना नौकरी से हाथ धोना पड़ा था, वही चीज़ें जो है BDO ने जो है उनको सुधार करके जो है निकू महतो को नौकरी जो है मिल चुकी है।
उनके बाप का झारखंड नहीं है, झारखंड बिरसा के शहादत से मिला है, झारखंड निर्मल के शहादत से बना है। और यहाँ CO मलाई मारने के लिए आए, वैसे CO की खैर नहीं होगी, चाहे वो कोई रहे। लड़ाई आर पार की लड़ने के लिए आए हैं। नहीं तो अगर हम
नगड़ी CO ने निकू महतो का नौकरी को जो है दांव पे लगा दिया था। आज वही जो चीज़ें हैं कल भर पूरे सोशल मीडिया में चर्चा होने के बाद जो है अब एक नया अपडेट निकल के आया है कि BDO की पहल से जो है निकू महतो को नौकरी जो है मिल चुकी है। ये क्या लिखा हुआ है हम जानने का प्रयास करते हैं। नगड़ी CO की गलती को BDO ने सुधारा, युवक को मिली नौकरी। और ये जो नगड़ी CO ने जिस तरह से अपने गलत व्यवहार की वजह से, गलत अपने ईगो की वजह से जो है निकू को अपना नौकरी से हाथ धोना पड़ा था, वही चीज़ें जो है BDO ने जो है उनको सुधार करके जो है निकू महतो को नौकरी जो है मिल चुकी है। सारी चीज़ों को रखने का बाद जो है हम इस चीज़ों पे आते हैं कि आखिरकार जो कल का दिन जो रहा, सोमवार का दिन, जिस तरह से 10 जून को लगातार जो है सोशल मीडिया में ये चर्चा और परिचर्चा बना हुआ था कि आखिरकार निकू महतो का गलती जो कहाँ था और निकू महतो ने गलती अगर नहीं किया था तो जिस नगड़ी CO ने किस तरह से गलती किया था, उस गलती को जो है लोगों ने बड़ी ही बारीकी से देखने के बाद CO को अपने पद से जो है इस्तीफा देने की बात कही जा रही थी, क्योंकि नौकरी का किस तरह से झारखंड में धुरमार चला है और उसी को लेकर जो है नगड़ी CO पे इतना ज़्यादा उतार चढ़ाव होने के बाद जो है BDO जो है एक्शन मूड में आने के बाद, एक्शन आने के बाद जो है निक्कू महतो को जो है नौकरी मिल जाती है। सारी चीज़ों को रखने का कोशिश करते हैं कि आखिर क्या लिखा हुआ है पेपर कट के माध्यम से, सारी चीज़ों को अब तक रखने की कोशिश करते हैं। नगड़ी CO की गलती को BDO ने सुधारा, युवक को मिली नौकरी। हम बात कर रहे हैं नगड़ी CO यानी कि राकेश श्रीवास्तव और जो युवक था जो निक्कू महतो नगड़ी का रहने वाला था, उनको जिस तरह से CO के माध्यम से प्रताड़ना जो है झेलना पड़ा और उसके बाद जो है आनाकानी करने के बाद उसका नौकरी को जो है हाथ धोना पड़ा था। लेकिन BDO के पहल से जो यह जो है सुलभता से इस बातों को रखा गया है कि नौकरी जो है उन्हें मिल चुका है और उनका जो है डॉक्यूमेंट वगैरह जो कुछ भी था वो जो है आंध्रा जोन को भेज दिया गया है। सारी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। नगड़ी CO ने भारतीय रेलवे के ग्रुप डी में नौकरी मिले निकू कुमार की आचरण प्रमाण पत्र में साइन के बावजूद त्रुटि छोड़ दी थी। इससे जो है युवक के भविष्य में संशय के बदला जो है छा गए थे। सोमवार को नगड़ी के BDO अंजलि भगत ने नए सिरे से उसका आचरण प्रमाण पत्र देते हुए उसे आंध्रा मंडल में नियुक्ति के लिए भेजा। इसके साथ ही निकू कुमार ने सभी कागजात को जमा करते हुए ग्रुप डी की नौकरी में अपना योगदान दिया। निकू कुमार ने बताया कि CO राकेश कुमार श्रीवास्तव ने उसे धमकी दी थी कि निकू के अनुसार 8 जून को जब वो आंध्रा मंडल कार्यालय में योगदान के लिए गया तब कागजात की जांच की गई। आचरण प्रमाण पत्र में एक कॉलम में नील यानी कि शून्य लिखा हुआ था। इसके बाद जो है अधिकारी ने इसमें सुधार करने की बात कहते हुए 10 जून तक कागजात जो है नगड़ी CO को बर्खास्त करें राज्य सरकार। जो चीज़ें जो निकल के आ रही थी वो बाद में हम आ, बताने का प्रयास करेंगे। जो कागजात जमा करने की बात जो कही जा रही थी बाद में BDO ने आचरण प्रमाण पत्र में सुधार किया। हालांकि जो निक्कू महतो के आचरण में जिस तरह से सुधार जो एक जगह नील लिखा गया था उसको नए सिरे से स्टार्ट करके उन्होंने जो है उसको भेज दिया और निकुन को स्टेटमेंट लिया गया कि आखिरकार क्या हुआ था जो है CO के साथ। CO ने जिस तरह से उन्हें धमकी दिया था कि आखिर अगर मेरे साथ इस तरह से तुम दुर्व्यवहार करोगे, अगर ऑफिस से नहीं निकलोगे तो हम तुम्हारा नौकरी खा जाएंगे। हालांकि बचते बचते जो है नौकरी बच गया और BDO की पहल से जो है निक्कू महतो का नौकरी जो है बच गया। हालांकि नगड़ी CO को लेकर क्या कहते हैं लोग, इन चीज़ों को भी जानने का प्रयास करते हैं। नगड़ी CO को बर्खास्त करे राज्य सरकार। मोर्चा रांची मूलवासी सदान मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष राजेश प्रसाद ने कहा कि नगड़ी CO राकेश कुमार श्रीवास्तव के अमान्य व्यवहार और जो है उसके कारण निक्कू महतो का करियर जो है बर्बाद हो गया। राजेंद्र प्रसाद ने कहा कि डीसी के आदेश पर CO ने निक्कू महतो का फॉर्म पर हस्ताक्षर किया, लेकिन जानबूझकर जो है CO ने एक कॉलम में हस्ताक्षर नहीं किया और नील शून्य लिख दिया। ऐसे में वह नौकरी जो है ज्वाइन नहीं कर पाया। इसीलिए मुख्यमंत्री से कहना है कि यह CO सरकारी जो है नौकरी करने के लायक नहीं है, ऐसे CO को सरकार निलंबित और बर्खास्त करें। हालांकि जो चीज़ें निकल के आ रही थी और ये आ, सबसे बड़ी घटना ये है कि CO की जो बातें निकल के आ रही थी, CO जिस तरह से इस तरह से दुर्व्यवहार किया था निक्कू महतो के साथ, उस चीज़ों का है सुधार करने के बाद जो है BDO ने उसको संज्ञान में लिया और BDO में संज्ञान जब लिया तो बात जो है पॉजिटिव निकला और निक्कू महतो जो है वो आंध्रा जोन में अब जो है अपना योगदान दे सकते हैं। हालांकि इस तरह का घटनाक्रम अगर राज्य के अधिकारी पदाधिकारी करेंगे तो जनता किस पे भरोसा करेंगे? जनता आखिर अधिकारी पदाधिकारियों पे इस तरह से भरोसा करते हैं और पदाधिकारी जो बैठते हैं वो कहीं ना कहीं जनता का सेवक माने जाते हैं, लेकिन जनता का सेवक करने वाले जो लोग हैं वो जनता का सेवा नहीं करते हैं और उसके साथ दुष्व्यवहार करते हैं, उसके साथ गलत नीति नियम के साथ उन्हें जो है इस तरह का घटनाक्रम देखने को मिलता है। हालांकि आज निक्कू के साथ हुआ है, लेकिन कल के डेट में कितना निक्कू के साथ हुआ होगा और उस CO के माध्यम से कितना निक्कुओं का जो है उन्होंने इस तरह से अपना ज़िंदगी बर्बाद किया है, करियर बर्बाद किया है, ये भी संज्ञान लेने की बात है। अगर किसी अंचल अधिकारी अगर इस तरह से करते हैं तो इसको जो है संज्ञान लेने की बात होनी चाहिए। और तमाम चीज़ों की जानकारी आप तक रखेंगे और तमाम चीज़ों के लेकर झारखंड में क्या उथल पुथल का माहौल बना हुआ था, इस चीज़ों को भी देखने का प्रयास करेंगे। और जिस तरह से जो है और tiger jairam mahto भी इसको लेकर जो है आवाज़ उठाए, आवाज़ उठाने के बाद
हम रांची के साथियों से संपर्क कर रहे हैं, जैसे CO का नंबर लगे क्लास तो जरूर ही लगाएंगे।
उनके बाप का झारखंड नहीं है। झारखंड बिरसा के शहादत से मिला है, झारखंड निर्मल के शहादत से बना है और यहाँ CO मलाई मारने के लिए आए, वैसे CO की खैर नहीं होगी, चाहे वो कोई रहे। लड़ाई आर पार की लड़ने के लिए आए हैं, नहीं तो अगर हमको संसद विधायक बनना होता तो हम किसी पार्टी में चल जाते, सांसद भवन में हमारा अभी मतलब शपथ ग्रहण होता। हम आए हैं झारखंड के लोगों के जो डर है उस डर को बदलने के लिए और लिख दिए जिस दिन हम लोग चुनाव जीतेंगे ऐसे भ्रष्टाचारी लोगों का कहीं जगह नहीं होगा, झाड़ियों के पीछे होंगे वो।
मतगणना मत।
डुमरी तोपचाची का लड़का होता ना तो CO को लेके गजार में फेंक देता। सही बोल रहे हैं। ऐसा CO को बिल्कुल ना ना सरकार के सिस्टम में बैठने का अधिकार है, ना अंचल कार्यालय में बैठने का अधिकार है, कहीं अधिकार नहीं है। उनको झाड़ियों में रहने का अधिकार है, उसको जेल के सिलाखों के पीछे रहने का अधिकार है। और आज हम ये कह रहे हैं, यही इसीलिए हम बार बार कह रहे हैं बोल्ड सांसद चुनिए, कसम से बोल दे रहे हैं, अगर jairam mahto giridih लोकसभा चुनाव जीता ना तो उसका प्रभाव रांची में दिखता। और।
सोशल मीडिया में तमाम जगह पे ये चर्चा बनी रही कि आखिर CO इस तरह से कर क्या सकता है और CO ने को क्या करना चाहिए, आखिरकार CO को जेल भेज देना चाहिए कि CO को अपनी नौकरी से इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि किसी का नौकरी खाना और किसी के नौकरी से हाथ धोने का जो एक क्रम बनता है वो कितना हद तक सही है, इस चीज़ों को भी जानने का प्रयास करेंगे। हालांकि तमाम चीज़ों की जानकारी आप तक हम पहुंचाएंगे, बने रहें, देखते रहिए। जोहार, नमस्कार। लेकिन जो चीज़ें निकल के आई निकू के महतो के साथ जो है एक पॉजिटिव बात निकल के आया, क्योंकि कोई भी अगर मेहनत करता है तो कड़ी मेहनत के बाद नौकरी मिलता है, नौक-, नौकरी मिलने के बाद जो है इस तरह से अगर घटनाक्रम क्षण भर में होता है तो ये बहुत दयनीय होता है और दयनीय होने का साथ जो है किसी अधिकारी पदाधिकारी को नहीं होना चाहिए। रोज अग-, अगर वो नौकरी पाने के लिए इतना कष्ट किया है तो उस नौकरी का एक सही यूटिलाइज किया जाए और इस तरह से भ्रष्ट पदाधिकारियों को अपने जो है, अ, पदों से इस्तीफा दे देना चाहिए, ताकि इस तरह का समाज में और किसी अंचल में रहने का अधिकार नहीं होना चाहिए कि किसी का नौकरी खाने के लिए आप अंचल में बैठेंगे तो जनता किसे भरोसा करेंगे। बने रहें, देखते रहिए। फिर आपसे।